आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं कि अगर आपकी हाइट छोटी है और आप जानना चाते हो कि किस टाइब की कुर्ती पहनने से आप हाइट दिख सकते हो तो बने रहेगा हमाई साथ वीडियो की इंट तक और वीडियो थोड़ी भी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर तीजेगा टिप नमबर वन लेंद एंड श्लिट आपको अपनी कुर्ती की लेंद क्राफ में 45 तो 46 इंच ही रखनी चाहिए अगर आप 5.1 इंच या 5.2 इंच से भी कम है तो आपको अपनी कुर्ती की लेंद को नी की नीचे तक ही रखनी चाहिए गल्स शॉट कुर्ती से जादा लॉंग कुर्ती में हाइट आपकी लंबी दिखेगी विकाज उसमें फाब्रिक उपर से नीचे तक एक लुक देता है उससे आप अपनी हाइट से 1 & 2 इंच लंबे ही दिखो तो लॉंग कुर्ती को ही आप अपनी फर्स प्रिफेंस में रखे एंड आप ट्राइ करो कि आपकी कुर्ती में स्लिट हो इस्पेशली फ्रंट में फ्रंट के बीच में या साइड में उससे एक वर्टिकल लाइन क्रियेट होगी उपर से नीचे की तरफ तो उससे आपकी हाइट लंबी दिखेगी टिप नमबर टू प्रिंट & नेक डिजाइन आपको प्रिंटेट कुर्ती को एवाइट करें आप छोटे छोटे प्रिंट की कुर्ती को पहने और जब प्रिंट बड़े होते हैं हमारा लुक ओवर्वल हो जाता है बट हमारे कॉर्डिंग आप प्रिंट नहीं पहनो तो जादा अच्छा होगा और आपको पहनना पसंद है तो आप ट्राइ क कूल को आपको करनी है लोंग इस्ट्रप में वर्टिकल लाइन होता है लंबे-लंबे में जिसे की वह आपको लंबा दिखाने में हल्ट करता है नेकस्ट इस मतया सब्सक्रेंट पर गोटिशंटें वर्ड दीखना स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे हम उतने ही खुद को लंबा दिखा पाई टिप नंबर थ्री है स्ट्रेट कुर्टी एंड एंपायर लाइन कुर्ति आपकी छोटी है तो आप ऐसी कुर्टी लो जिसका कट स्ट्रेट हो जो नीचे से ज्यादा घेर वाली ना हो अगर आपकी कुर्ती में जादा घेर होगा तो सारा फोर्स नीचे चला जाता है तो इसलिए जब उपर से लेकर नीचे तक की कुर्ती में जादा घेर नहीं होता है तो उससे स्ट्रेट लुक क्रेट होता है उससे आप लंबे दिखते हो जितना हमारे लुक में स्ट्रेट लाइन क्रेट होती है हम उतने ही लंबे दिख सकते हैं and next आप ऐसी कुर्ति लो जिसमें empire line ना हो अगर आपको पहनना पसंद है तो आप empire line just burst area के just नीचे वाली कुर्ती लीजे बट हमारा suggestion है कि आप empire line कुर्ती को avoid ही करिए क्योंकि empire कुर्ती आपके figure को divide कर देती है two parts में जिससे आपकी height और भी short दिखने लगती है तो girls आपको पसंद हो तो burst के just नीचे वाली empire कुर्ती को ही आप लीजे जिससे वो आपके उपर के part को छोटा और lower part को लंबा दिखाएगी उससे आप अपनी height से थोड़ा लंबा दिखोगे tip number 4 है lace and border आपकी height छोटी है तो आपको ये ध्यान देना है आपकी कुर्ती के end में जो border होता है वो बहुत चोड़ा नहीं होना चाहिए अगर आपको border लगवाना है तो आप छोटे border या lace लगवा सकते हो girls आपकी कुर्ती की same color की matching की because आपकी कुर्ती में border बड़ा और contrast होता ह तो वो two colors में divide कर देता है जो आपकी length को short कर सकती है तो girls आप छोटे lace और border का use करिए girls I hope आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो like, share and subscribe करना मत भूलिएगा आप हमें instagram पर भी follow कर सकते हैं अब हम मिलते हैं आपसे next video में तब तक के लिए bye bye and take care, love you all